अपनी संतान को मोबाइल के एडिक्शन से बचाने की इच्छा करने वाले आप सभी अभिभावक एवं संरक्षक गण, आप सभी को मैं संतोष श्री अरविंदो सोसाइटी के के प्रतिनिधि के रूप में आपका अभिनंदन करती हूँ और साथ ही प्रणाम करती हूँ। और आप सभी व्यूअर्स का भी जो अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं, लाइक करते हैं, हमारे मैटर्स को, हमारे कंटेंट को शेयर करते हैं और कमेंट करते हैं, अच्छे-अच्छे से कॉम्प्लीमेंट्स देते हैं, सुझाव देते हैं और प्रॉब्लम सॉल्व की इच्छा करने वाले आप सभी का भी हमारी सोसाइटी आभार प्रदर्शित करती है। आज का जो विषय है वो विश्वव्यापी ज्वलंत समस्या है, क्योंकि आप सभी इस विषय पर परेशान हैं, पर उसका निदान उस खोज पाना आपके लिए बड़ा कठिन सा होता चला जा रहा है। चलिए आज इसी पर हम बात कर लेते हैं। क्या है कि बच्चों में मोबाइल की पड़ी ऐसी लत कि हम माता-पिता को इन्होंने कर दिया पस्त, और वास्तव में माता-पिता इतने पस्त हो रहे हैं कि जो स्वाभाविक इच्छा से वो पेरेंटिंग करना चाहते हैं, वो इसमें ये मोबाइल छोटा सा डिब्बी इतना अवरोध पैदा कर दे रही है कि आप जो चाहते हैं वो शायद उनके साथ नहीं कर पा रहे। तो आज मैं केवल इसके कारण जानना, कारण के विषय में चर्चा करूँगी और परसों मैं इसके निदान के विषय में, इसके निवारण के विषय में हम आपस में चर्चा करेंगे। चलिए आज चलते हैं कि कहीं भी अगर हम कहीं भी जाते हैं, देखते हैं, चाहे तो रास्ते में बालक बैठे हैं, घरों में जाओ बच्चों को देखो, कि थोड़ा सा बाहर जाओ किशोरों को देखो, घर में किस घर में बाहर किशोर को देखो, युवा वर्ग को देखो, चाहे तो आपकी मेट्रो में चल रहे हैं, बस में चल रहे हैं, ट्रेन में चल रहे हैं और एरोप्ले एरोप्लेन में भी भाई सिर्फ एक बातचीत ही तो आप नहीं कर सकते, बाकी में भी सब इसी काम में लगे हुए हैं। तो सब बालक, वृद्ध, कप प्रौढ़, किशोर, सब के सब एक इसी मोबाइल के नीचे, मोबाइल के साम को सामने रखकर गर्दन झुकाए एक ही काम कर रहे हैं कि उनको ना किसी, ना तो अपने भोजन की चिंता है, ना उन्हें नींद की आवश्यकता है, ना ही किसी प्राकृतिक वस्तु का आनंद लेने की को आनंद उनके सामने है। वो किसी प्राकृतिक वस्तु का आनंद भी लेना नहीं चाहते, बस सिर्फ एक वर्चुअल दुनिया में वो बैठे रहना चाहते हैं। उनको अच्छा लगता है कि केवल हम, केवल और केवल मैं हूँ और मेरा मोबाइल हो। अगर वो ना हो तो ऐसे परेशान हो जाते हैं कि पता नहीं क्या वस्तु उनकी खो गई। बाकी उन्हें कुछ भी याद नहीं रहता। सुबह उठकर ना किसी तरह का भजन की इच्छा है, ना किसी तरह की आवश्यक अपनी वस्तुओं का, अपनी आवश्यक कार्यों के विषय में चिंतित हैं, बल्कि सबसे पहले चिंतित क्या है कि मेरा मोबाइल चार्ज है कि नहीं है? एकदम दौड़ करके वो चार्जिंग के लिए जाते हैं। अ, तो ऐसे एक अजीब-सी स्थिति होती चली जा रही है कि उनको केवल, केवल और केवल उनकी आवश्यक आवश्यकता मोबाइल बनती चली जा रही है। कभी पहले आप घर पर आत- आपके पिताजी घर पर आते थे या आपके बच्चे बहुत छोटे होते थे जिस समय आपके घर में मोबाइल नहीं था, तो आपके बच्चे जिनके बच्चे थोड़े बड़े हो गए हैं उनके विषय में कह रही हूँ, तो जब छोटे-छोटे बच्चे दौड़-दौड़ कर आपके पास आते थे और अपनी जो भी आज का सारा क्रियाकलाप होता था, कार्यकलाप उनका अ, जो भी उस दिन का कार्यकलाप होता था, आपके साथ शेयर करते थे, आपको से एप्रिसिएशन चाहते थे कि पापा आएँगे, मम्मी आएँगी तो हमें ये बताएँगे, देखो मम्मी आज हमने ये करा, आज हमने ये किया। परंतु आज वो स्थिति है ही नहीं, आज बच्चे दौड़-दौड़ कर अ, आते हैं, दौड़-दौड़ कर आना क्या, वो देख कर के फिर अपने मोबाइल में लग जाते हैं, उन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि पापा बाहर से आए हैं या मम्मी क्या लेकर के आई है, उन्हें चीज़ें देखने तक की भी इच्छा नहीं होती। जो कि पहले बच्चों के अंदर एक उत्सुकता होती थी, एक क्यूरियोसिटी होती थी कि आज क्या आया है घर में, आज क्या बनेगा, क्या करेगा? इस तरह की कोई नहीं होती थी कि मतलब एप और आपसे भी वो एप्रिसिएशन की कोई आप इच्छा नहीं चाहते कि उनको कोई आप एप्रिशिएट करें कि आज तो बेटा तूने ये बनाया। सिर्फ़ उनको एप्रिसिएशन किसका चाहिए? मोबाइल का, वर्चुअल दुनिया का अ, का एप्रिसिएशन चाहिए। यही हाल ये है कि उनको अचीवमेंट के आपसे उपलब्धियों की भी इच्छा नहीं है, उनको सारी उपलब्धियाँ लाइक, शेयर, कमेंट सब कुछ वर्चुअल दुनिया से मिल रहे हैं, काफ़ी वो मोबाइल से मिल रहे हैं, तो वो आपकी तरफ देख कर के क्या करेंगे? और आप परेशान हो रहे हैं, क्यों परेशान हो रहे हैं? आप दुखी हैं कि हाय क्या करें, कैसे करें? क्योंकि स- स- वो जो कि एक बुद्धिजीवी वर्ग के लिए स्वाभाविक है, एक सामान्य वर्ग या अ अ, इस तरह का जो कि ऐसा वर्ग है जिस पर किसी बच्चे के बिगड़ने और सुधरने का कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, उस वर्ग के लिए तो मैं नहीं कहूँगी। अ, पर उस वर्ग के लिए कहूँगी, उस बुद्धिजीवी वर्ग के लिए कहूँगी जो अपनी संतान के प्रति बहुत चिंतित है। और उनके लिए भी नहीं कहूँ ये कोई अपवाद स्वरूप भी है, ऐसा नहीं है कि अपवाद तो है, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि अ, उस वर्ग में भी चिंतित होते हैं कि अरे! मुझे अपने बच्चे को मोबाइल नहीं दिखाना है। तो मैं उस वर्ग के लिए कह रही हूँ जो बुद्धिजीवी वर्ग है, उसको वो अपनी दुनिया को उजड़ा हुआ महसूस कर रहा है कि अपनी तो दुनिया उजड़ गई, क्योंकि बच्चा सारे दिन मोबाइल पर है, इतना एडिक्ट हो गया है, इतनी उसको लत लग गई है, भविष्य उसका बिखर रहा है क्योंकि बच्चों के माध्यम से बच्चे का पूरा भविष्य बिगड़ रहा है, परिवार टूटन की कगार पर है, पर क्या करें?
एक बुद्धिजीवी इस तरह से असमंजस की स्थिति में जी रहा है, इतना परेशान है कि मैं क्या करूँ, किस तरह से अपने बच्चों को हटाऊं। पर अब जरा सा एक बात सोचिए कि गलती किसकी थी? फिर भी मैं एक बात कहूँगी, मुझे एक बात याद आ रही है, नए रिश्ते ना बने तो मलाल ना करना, नए रिश्ते बने तो मलाल ना करना, पुराने टूट ना जाएँ, बस इतना ख्याल रखना। क्योंकि जो पुराने रिश्ते आपके और आपकी संतान के मध्य बने हुए हैं, आपके भाइयों के मध्य बने हुए हैं, आपकी बहनों के मध्य बने हुए हैं, आपके देवर नंद, इन सब के जो रिश्ते बने हुए हैं, वो सारे रिश्ते न टूट जाएँ। किसके कारण से? कि किसके कारण से ना टूट जाए तो उसका कारण क्या है? उसका जो कारण है वो कहीं आप ही तो नहीं है, आपका मोबाइल है। तो कहीं एक इसके माध्यम से ही सारे रिश्ते ना टूट जाएँ। तो इस नए रिश्तों के तो जब बनेंगे तो बनेंगे, बड़ा मुश्किल है आजकल नए रिश्ते बनाना। कारण क्या है, नए रिश्ते तो तब बनेंगे जब आप आपस में मिलेंगे जुलेंगे। बच्चे पारिवारिक समारोह में, सांस्कृतिक समारोह में जाना ही नहीं चाहते। नहीं नहीं मम्मी आपको है, और आप भी एक अटेंडेंस की तरह से के लगाने की वजह से जाते हैं, ना कि उनसे मिलने जुलने की वजह से जाते हैं, ना उनसे बातचीत की वजह से जाते हैं। अरे भाई शादी में तो जाना ही पड़ेगा, कल को हमारे यहाँ फंक्शन में कौन आएगा, उनके यहाँ बर्थडे पार्टी है, अरे उसने ऐसे टाइम पर रख दी, मेरा तो ये वाला सीरियल टूट जाएगा, खत्म हो जाएगा, ये तो मैं देख ही नहीं पाऊंगी। इस इस तरह की बातें जब आप सोचते हैं तो बताइए आप कैसे रिश्ते नए बना लेंगे? आपके नए रिश्ते, तभी मैं कहती हूँ नए रिश्ते ना बने, पर इसका मलाल नहीं करो, क्योंकि इस समय दुखी होने की आवश्यकता नहीं है। अरे पुराने टूट ना जाएं, बस इतना ख्याल रखना, क्योंकि पुराने रिश्ते पिता माता का जो बच्चे के साथ संबंध है, जो अन्य रिश्ते हैं वो ना टूट जाएं। तो ये बात आप ध्यान करके रखिएगा। तो नए रिश्ते तो कैसे बन पाएंगे, समारोह में जाने नहीं चाहते, पुराने टूटने की कगार पर पड़े हैं। पुरानों की स्थिति ऐसी हो रही है कि आप जो है, आपको मोबाइल बहुत अच्छा लगता है, मोबाइल पर आपके सैकड़ों दोस्त हो रहे हैं, पर वास्तव में वास्तविक जीवन में आपका कोई भी दोस्त दिखाई नहीं देता, जिससे कि आप अपने तन मन की बात, अपने तन मन की सुख दुख सुख दुख शेयर कर सके। वैसे नहीं, वैसे आप बहुत कुछ शेयर करते हैं। तो ये जो है कारण उसका क्या हो रहा है, वर्चुअल दुनिया वर्चुअल दुनिया से जो आपका जुड़ाव है वो आपको कहीं का नहीं रहने दे रहा। इजराइल में तेल अवीव यूनिवर्सिटी है, वहां पर अभी एक रिसर्च की गई और उस रिसर्च में ये बताया गया कि जिसकी माँ ज़्यादा स्मार्टफोन पर लगी रहती है उसके बच्चों का डेवलपमेंट बहुत स्लो होता है। कारण कि उसकी अपने बच्चों से चार गुना बातचीत कम हो जाती है, क्योंकि वो जब अ, जब अ, च- 24 बार बात करती थी, वो आज 6 बार ही बात कर पाती है और काम की ही केवल बात कर पाती है। तो 4 गुना बातचीत कम होने से क्या हुआ कि उसकी जो उसकी जो उसके बच्चों का डेवलपमेंट स्लो हो गया, क्योंकि डेवलपमेंट स्लो कब होता है? जब आप बच्चों से संवादहीनता करने लगते हैं। संवाद के माध्यम से बच्चे का मानसिक डेवलपमेंट होता है। शारीरिक शारीरिक भी कारण क्या है, जब आप प्यार से उसे भोजन कराती हैं, प्यार से उसकी बातों को उसको नहलाती हैं, धुलाती हैं या जो भी जो फिज़िकली उसका वर्क करते हैं, तो क्या है उसका डेवलपमेंट स्लो होने लगता है। तो और पिता, पिता तो वैसे ही बहुत कम बात कर पाता था, अब उसके कान में जैसे घर में घुसता है, उसके कान पे मोबाइल लगा रहता है। जब वो खाना खा खा रहा होता है, खाते-खाते उसके अ, कान पर मोबाइल है, हाँ जी, जी हाँ, जी हाँ, ये सब ठीक हो जाएगा, हो जाएगा, चाहे वो बिज़नेसमैन है, चाहे वो सर्विस क्लास अ, पर्सन है, उसका हर समय। और नहीं तो जो लोग ऑनलाइन पर हैं, वो कमरा बंद कर लेते हैं, कोई नहीं आएगा यहाँ पर और अपना ऑनलाइन काम करते रहते हैं। बच्चों को रिस्ट्रिक्शन होती है कि वो वहाँ पर नहीं जाएँगे और स्वाभाविक है भई वो काम कर रहे हैं, तो उसमें डिस्टर्बेंस नहीं चाहेंगे। उधर क्या है कि माँ जो है, माँ अपनी बात मनवाने के लिए ना माँ जो है, ना तो उसको समय दे पा रही है, ना पिता समय दे पा रहा है, सब कुछ दे पा रहे हैं पर समय और समय उनके पास है नहीं और ना ही उससे कनेक्ट होने पाते हैं। जब कभी बच्चे से बात मनवानी होती है, तो बड़े प्यार से कहते हैं, अरे! सुना तुझे ना मोबाइल देखने के लिए इतना टाइम दे दूँगी, तू क्या कहते हैं ये काम कर दे। तो बच्चा जो है, बच्चे के लिए उसका लालच इतना बड़ा होता है कि वो उनके सब काम करने को तब तैयार हो जाता है। तो क्या है हमने अपने बच्चों से इस तरह का की प्रवृत्ति डाल दी कि वो मोबाइल के प्रति लालची हो गए, ना उन्हें किसी तरह की शारीरिक इच्छा शारीरिक भूख की इच्छा है, ना उनको मतलब भोजन की इच्छा नहीं है, नींद की इच्छा नहीं है, हर चीज़ से बेखबर हैं, वो सिर्फ़ उनको मोबाइल मिल जाए। ये शायद आप मेरी बात से एग्री हों, अगर नहीं हों तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा, आप मुझे सुझाव दीजिएगा कि हमें ऐसे में क्या करना चाहिए। और माँ भी या तो काम में लगी होती है, तो कहती है चल, चल अ, उसको यहाँ बैठा दो, हैं वो मोबाइल देख लेगा, टीवी देख लेगा बच्चे को और बच्चा भी देख रहा है या खुद माँ सीरियल देख रही है और बच्चा जब तंग कर रहा है, तो उसको लेकर के मोबाइल अपना पकड़ा दिया, जा तू देख ले। और वो भी ऐसा हो जाता है कि दुनिया जो अर- उस सीरियल को देखते ही कि अच्छा चल मेरी जान छोड़ और वहाँ बैठ जा। उस तरह से माँ जो है उ- उसको दे कर के वो उस वो उस बच्चे वो बच्चा जो है दीन दुनिया से बेखबर होकर शांतिबद्ध तरीके से एक अ, बैठ कर के मोबाइल चलने अ, मोबाइल पर अपनी चीज़ें देखने लगता है, कार्टून देखता है, दुनिया भर की चीज़ें देखता रहता है और उसी में खुश होता रहता है, उसी में रोता रहता है, उसी में हँसता रहता है। जो उसकी असली दुनिया है, वो सब बेकार है। कभी-कभी तो घर में इतनी शांति हो जाती है कि सारे के सारे मोबाइल पर गर्दन झुकाए बैठे हुए बात कर रहे हैं। जो ये 2021 21वीं अ, जो 21वीं शताब्दी आई है, ब- तो उसकी तो कंडीशन ही ऐसी है कि इत- इत- इतनी गंदी ए- कंडीशन है कि आदमी टेक्नोलॉजी का गुलाम बना जा रहा है। हम हमें मैं कहती हूँ कि हमें गुलाम बनना बिल्कुल गलत है हमारा, हमें गुलाम नहीं बनना, उसका स्वामी बनना है। जब हम चाहें तो उसको यूज़ करें, जो जब हम ना चाहें तो उसको यूज़ ना करें, परंतु वो क्या है, वो हमें एडिक्ट कर रहा है। हम उसके गुलाम हैं कि नहीं-नहीं तुझे देखना है, तो कहाँ गया मेरा ब- अगर किसी का मोबाइल छुपा कर रख दीजिए, तब देखिए आज की स्थिति क्या है, वो कितना पागल बन जाता है, कितना परेशान हो जाता है। तो बच्चे जो हैं उसका अ, वो न बच्चे दीन-दुनिया से बेखबर होकर शांतिबद्ध तरीके से उसमें बैठे देख रहे हैं। अब अगर किसी घर के घर चले जाओ आजकल तो कोई किसी को टाइम नहीं दे रहा, गर्दन झुकाए सब मोबाइल पर लगे हुए हैं। कभी-कभी किसी के घर में टीवी की आवाज़ आ जाती है, परंतु और किसी बात नहीं, जिस अशांति के लिए माता-पिता परे माता-पिता शोर मचाते रहते हैं, घर में क्या हलचल मचा रखी है, आज उन्हें पूर्ण शांति मिलती है घर में, कोई परेशानी नहीं। पर जो है, जो ये अशांत- अशांति होती च- शांति होती चली जा रही है, वो कितनी घातक है, ये स- कोई नहीं समझ पा रहा कि किसी प्रकार से हम संपर्कों से जुड़ नहीं पा रहे हैं। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा परेशानी हो रही है। मोबाइल को स्त्रियाँ जो हैं, जो महिलाएँ हैं, माएँ हैं, अक्सर बेबी सिटिंग की तरह से यूज़ कर रही हैं। बच्चा बैठा हुआ कार्टून देख रहा है, कैसा कार्टून है, क्या है, कैसी उसकी भाषा है, उसको कोई मतलब नहीं। तो बच्चा इस तरह से एडिक्ट हो गया है, इस तरह से एडिक्शन है, तो और फिर बाद में परेशान होती हैं। मेरे बच्चे को तो जब देखो 6 महीने के बच्चे को तो मोबाइल दिखाने लगती हैं और अगर वो बच्चा एडिक्ट हो गया तो उसमें गलती किसकी है? फिर शोर मचाती हैं। अरे! मेरा बच्चा तो सारे दिन क्या कहते हैं मोबाइल देखता है, इसे दिखा दो इतना खुश होता है, इतना खुश होता है। बस उसको तो पैदा होते ही उसको मोबाइल दे दो जी। उसने तो तो शुरू किसने किया? आपने ही तो शुरू करा, हैं? आपने ही तो उसको सुविधा भो- भोगी प्रवृत्ति ए- ए- ब- बनाने के लिए बना कर के उसका भविष्य असुविधाजनक कर दिया और वो असुरक्षित महसूस करने लगा। उसके जीवन को, उसके भविष्य को आपने असुविधाजनक बना कर के असुरक्षित कर दिया। अब वो किसी काम का रहेगा? शुरू किसने किया भई? अब आप परेशान हो रहे हैं, जी मेरा बच्चा ऐसा है, मैं क्या करूँ, कैसे करूँ? कभी किसी से बात कर रहे हैं, कभी किसी से। अरे भई जब तुमने किया है तो भुगतो, भुगतना तो आपको पड़ेगा। तो इसे किसने किया? शुरू आपने किया, उसने तो अपने आप खरीदा नहीं, वो तो जाकर खरीद नहीं पाया। आपने उसे सब कुछ दिया, परंतु उसको टाइम नहीं दिया। बच्चे क्या करें ऐसे टाइम में? इस इनमें तो इनबॉर्न क्वालिटी आपने भर दी, मोबाइल की इनबॉर्न क्वालिटी उनके अंदर भर दी, पैदा होते ही आपने उसको ये सब दे दिया। अब घर से बाहर बच्चा जाना नहीं चाहता, मोबाइल से चिपका रहना चाहता है, उसके अंदर एक एडिक्शन हो गया है, वो चाहता है कि मैं बस मोबाइल देखता रहूँ, मुझे ना कोई डिस्टर्ब करे, ना कुछ करे। और जो है उसके बाद जो नहीं, कई बार तो वो जो उसे नहीं देखना चाहिए वो सब भी उसको वो वहाँ उसमें बैठा हुआ देख रहा है। इसका यूज़ हो रहा है, मिस यूज़ नहीं हो रहा, इसका मिसयूज़ हो रहा है। भई आवश्यकता हो गई है, मैं मानती हूँ इसकी आवश्यकता है, क्योंकि अब कोरोना के टाइम है और फिर अब फिर कोरोना अपने आप घर बनाता चला जा रहा है। चाइना की स्थिति तो आपको पता ही है, पर भारत में भी इतने सारे पेशेंट्स दिखाई देने लगे हैं इसके। तो अब कोरोना उसमें हमें इसकी आवश्यकता तो है, पर इसके गुलाम बनना हमें नहीं, हम इसकी उपयोगिता को ध्यान में रखकर कार्य करें, ना कि उसके के एक एडिक्ट बन जाएँ, उसके एडिक्शन हमें ना हो जाए। तो ये हमें बात ध्यान रखनी पड़ेगी, हम उसका मिसयूज़ ना करें। हमारी सोशल लाइफ उसकी वजह से ख़त्म हो गई, फिज़िकल स्टेमिना हमारे बच्चों का ख़त्म होता चला जा रहा है। सो सोच बच्चों की जो सोच है उस मोबाइल के अकॉर्डिंग ही होती चली जा रही है। हर बात स्पष्ट नहीं होती, ये कोई आवश्यक नहीं होता। करोड़पति में भी शुरू-शुरू में और कौन बनेगा करोड़पति जो सीरियल था, उसमें शुरू-शुरू में ये बात बहुत कही जाती थी कि आप वर्चुअल जो जे वर्चुअल ये ज बनता चला जा रहा है, जो आपका मोबाइल से, जो आप गूगल से जो ज्ञान मिल रहा है, वो ज़रूरी नहीं कि सारा सही ज्ञान हो। तो उस ज्ञान को ध्यान में रख कर के आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर मत दीजिएगा। कई बार क्वेश्चन का आंसर गलत भी है, तो अगर आपको सही ज्ञान नहीं मिल रहा, आपको वो स्पष्ट नहीं है, सुरक्षित ज्ञान नहीं है, तो उसका क्या फ़ायदा? और आपका बच्चा तो उसी में आँख गड़ाए देख रहा है, तो आपका कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। एक और भी बात है कि मैंने कहीं पढ़ा था बायोलॉजी के ही उसमें कि हमारे शरीर से कुछ एक स्राव निकलता है, जिसको कहते हैं डोपामाइन। उस स्राव से क्या होता है कि वो हमको धीरे-धीरे पुश करता रहता है, ये करो, ये करो। जैसे कई बार आप बाज़ार जाते हैं, तो आपको आवश्यकता नहीं होती किसी चीज़ की, परंतु आप उसे खरीद लाते हैं, नहीं-नहीं चलो हम इसको ले लेते हैं। तो जब वो डोपामाइन का जो स्राव है, वो कई बार आपको अनावश्यक वस्तुओं को खरीदने के लिए प्रेरित करता है। उसी तरह से मोबाइल का का एडिक्शन है कि जब आप मोबाइल को देखने लगते हैं, चल ये भी देख लेते हैं, अब ये भी देख लेते हैं, ये भी चल रहा है, वो भी चल रहा है, चल यही कर लें। तो बच्चों को सुविधा भोगी बनाने की आदत भी जो आपके अंदर बनती जा रही है, वो भी एक डोपामाइन के स्राव का ही कारण है। मैं तो उसको कहूँगी ये डोपामाइन डाकू है, जिसने कि हमारे मस्तिष्क की सारी ऊर्जा छीन ली, क्योंकि हमारे मस्तिष्क को काम करने लायक नहीं छोड़ा। हम उस तरह की सोच रख ही नहीं पाते। जो भी सोच है, सोचने की तो क्षमता ही नहीं देता। बस उसी के अकॉर्डिंग ही हमारा जो जीवन है वो घूमता चला चलता रहता है और हमारा क्या कहते हैं, हमें उससे क्या मिला? हमारा सारा का सारा तो समय खराब हो गया। सारी जो ऊर्जा हमारी सकारात्मक उपलब्धियों में के लिए थी, तो वो सारी समाप्त हो गई। अब बच्चों का बचपन छिन गया। बच्चे जो है बच्चे ए, ज- बच्चों का बचपन छिन गया। क- प- परिस- जो अ, क- थे युवाओं के अंदर जो ओज होना चाहिए, जो उत्साह होना चाहिए, उमंग होनी चाहिए, वो खत- वो सिर्फ़ मोबाइल में लगे हुए हैं। हैं, और आपके कहते हैं वृद्धों अ अ, ब- बच्चों के लिए बच्चों का तो बचपन छिना, किशोरों का किशोरों और युवाओं की ऊर्जा खत्म हो गई और जो प्रौढ़ प्रौढ़ जो अपने अनुभव दूसरों के लिए बाँटते या अपनी सारी चीज़ें उनके लिए करते, वो भी उसमें लग गए। और वृद्धों का तो मैं एक बार को सोचती हूँ वो अनुभव नहीं बाँट पा रहे, पर उनका समय तो हो रहा है, तो उनके लिए तो थोड़ा लाभप्रद है। क्योंकि बच्चों के पास वक़्त ही नहीं है उनके अ, उनसे अनुभव लेने का। वो तो सिर्फ़ उसी में आजकल की माएँ तक भी गूगल से अपने बच्चों को पालने में लगती हैं, उनको वही बात सही लगती है। परंतु ऐसा कुछ नहीं है कि आप जो अपने माता-पिता से, अपने दादी-दादा से, अपने सास-ससुर से जो भोजन की इच्छा भोजन बनाने के तरीके सीखती थी, उसके तरीके अलग ही होते थे, उसके स्वाद अलग ही होते थे। आप केवल गूगल में हैं, जो माता जो उसके अंदर स्नेह होता था, प्यार होता था आपकी माँ के, वो गूगल में तो एक प्रोफ़ेशनल हो गया। तो आप उस तरीके से उसको करना चाहते हैं। तो और उसके साथ-साथ क्या है अ, कि अ, सब लोगों ने अपना स- समय बेकार कर दिया, साथ ही साथ आपका कितना कुछ बिगड़ गया। आँखें आपकी खराब, क्योंकि आँखों में एक सूखापन आता चला जाता है और वो सूखापन इतना परेशान है, आप किसी भी आई स्पेशलिस्ट के पास चले जाइए, उसके यहाँ भीड़ लगी हुई होगी और सबका कारण क्या है? मोबाइल। किसी भी आप फिजियो- स- पेट के डॉक्टर के पास चली जाए तो उसको अपच की बच्चों ज़्यादातर लोगों में अपच की समस्या। कारण क्या है? भोजन आपके सामने रखा है, मोबाइल चल रहा है, जो मुँह से स्राव निकलते हैं, जो लार निकलती है, जो सलाइवा निकलता है, जो आपको भोजन में को पचाने में सहायक होता है, वो तो आपका हुआ ही नहीं और जब भोजन में पचाने में सहायक नहीं हुआ तो पेट तो आपका गड़बड़ाएगा ही। तो व- आपके पेट की समस्या के लिए डॉक्टर जो फिजिशियन है, उनके पास भी भीड़ लगी हुई है। उनके तो फ़ायदे हो रहे हैं, साइकोलॉजिस्ट के फ़ायदे हैं, क्योंकि बच्चे को आपके ना तो नींद आ रही है, ना भूख आ रही है, ज़िद्दी हो गया है, गुस्सैल हो गया है, चिड़चिड़ा हो गया है, क्योंकि जो उसकी स्क्रीन को देखते-देखते उसकी जो सहज प्रवृत्ति है वो समाप्त होती जा रही है, जो कि उसको खेल-कूद करके मिला करती थी, जो उसको उस अच्छी तरह से समझता था, खेलता था, कूदता था, था और अच्छी तरह से भोजन करता था, भोजन का रसास्वादन करता था, वो सारा समाप्त हो गया। उसकी जगह क्या है, बच्चा तो समझ ही नहीं पाता, आप सीधे साइकोलॉजिस्ट के पास ले जा रहे हैं, वो अपना पैसा कमा रहा है, बना रहा है, उसको क्या बुराई लग रही है। एक फिजियोथेरेपिस्ट से बात हो रही थी तो उसने कहा जी सबसे ज़्यादा सर्वाइकल के मेरे पास मरीज आते चले जा रहे हैं, क्योंकि हर समय लोग ना मोबाइल पर देख रहे हैं, मोबाइल देख रहे हैं या फिर लैपटॉप पर देख रहे हैं, मतलब वर्चुअल दुनिया में सारा दिन रह रहे हैं। तो वो बताइए मैं कैसे कहूँ कि वो ठीक हो सकते हैं, क्योंकि गर्दन है जो हमारे सीएनएस सिस्टम है वो तो गड़बड़ाएगा ही लगातार, आप एक पोस्चर में बैठे रहेंगे तो। तो ये जो है ये आपके साइकोलॉजिस्ट है, नींद भूख है, स्क्रीन देख देख कर दिमाग दिमागी संतुलन बिगड़ गया, स्ट्रेस होता चला जा रहा है लोगों को, सर्वाइकल पेन जो जिसके विषय में मैं अभी बात कर रही थी, इतना कुछ होता चला जा रहा है। तो स्क्रीन टीन एज जो है वो स्क्रीन एज बनती चली जा रही है। जो जो टीन एज है, जो हमारा किशोर है, वो ज़्यादा सबसे ज़्यादा लालायित होता है इसको देखने, तो वो एक स्क्रीन पर ही अपने को समेटे हुए है, अपनी सारी बुद्धि कौशल सब उसके स्क्रीन पर है। वो इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी और ये इतने सारे के सारे फोर जी, सिक्स जी, फोर जी, ये सारे के सारे इतने नए नए एडि, एडिशन निकलते चले जा रहे हैं कि वो शायद हमारी उम्र के लोग तो जानते भी नहीं, हम तो शायद उसको वैसे भी नहीं जानते, वो निकलते जा रहे हैं। छोटा बच्चा उसको, किशोर तो ऐसे एक्सपर्ट हो रहे हैं कि जैसे कि ये सारे बस कंप्यूटर या मोबाइल के इंजीनियर यही सारे के सारे हैं, तो वो उसी में अपने जीवन व्यतीत कर रहे हैं। स्टीव जॉब जिसने कि इसका निर्माण किया, उसने अपने बच्चों को 16 साल तक कंप्यूटर नहीं देखने दिया, अपना ये मोबाइल नहीं देखने दिया गया। जब उससे पूछा गया ये आपने क्यों नहीं दिखाया, तो उसने कहा इस शैतान को मैंने ही तो तैयार किया है, तो इसके हानि लाभ मैं ही तो अच्छी तरह समझ सकता हूँ, इसीलिए मैंने उनको नहीं दिखाया। जब जो उसका निर्माता ही उसको नहीं दिखाने दे रहा, तो आप सोचो कि आपकी क्या स्थिति होगी। आप सोचते हैं अरे फ्री में मनोरंजन मिल रहा है तो क्या हो गया, बच्चों को उसी में लगाए रहो, मैं तो शांति से अपना काम कर रहा हूँ या कर रही हूँ। तो वो क्या करते हैं कि बच्चे को आपने बाहर जाने से रोक दिया है और सीधे कह दिया कि चल टीवी देख, यहाँ बैठा हुआ है, चल टीवी देख। बच्चा बाहर जाना भी नहीं चाहता और वो कहती है बाहर जाने से भेजने में तो जी मुझे डर लगता है, मैं नहीं भेजती, किससे लड़ के आ जाए, किसी से झगड़ के आ जाए, अरे घर में बैठा टीवी देख रहा है, ठीक है ना। पर आपने टीवी दिखाने से कितना बड़ा नुकसान उसका कर दिया। अब सब घर में बैठे सब सबके, क्योंकि उसके कोई दोस्त है नहीं, क्योंकि सभी अपने घरों में बैठ कर के टीवी देख रहे हैं।
तो आपने भी कह दिया चल टीवी देख ले, आप खुद किट्टी पार्टी में क्या है वो आप ऑनलाइन ही किट्टी पार्टी चला रही हैं, ऑनलाइन ही बातें कर रही हैं या कोई किट्टी पार्टी के लिए आप तैयार हैं, आप अपनी सहेलियों में से बातें करने में मशगूल हो रही हैं और आपका बच्चा मोबाइल में व्यस्त है, उसे भी परेशानी नहीं, आपको भी परेशानी नहीं। पर परेशानी किस जो बुद्धिजीवी वर्ग है, जो इस बात को समझता है, सोचता है, तो वो बुद्धिजीवी वर्ग इस बात को सोच करके आज असमंजस की स्थिति में, परेशानी की स्थिति में कि अरे मेरे बच्चे को कितना बड़ा नुकसान हो रहा है, उसका भावी जीवन कैसा है। कई बार ये कहते हैं जी अ, क्या करें, सारे सारी दुनिया ही है, सारे बच्चे ऐसे कर रहे हैं, मैं ही अपने बच्चे को कैसे रोकूं। अरे आप शुरू तो करिए, दूसरे भी करें। आपस में आप फैमिली के लोगों से, खैर इसका निवारण की बातें तो मैं कर बाद में करूँगी, सॉरी मेरा निकलने बात निकलने, मैं परसों आपसे निवारण की बातें करूँगी। आज तो सिर्फ मैं कारण बताए दे रही हूँ। तो क्या हो रहा है कि अपवाद कुछ लोग ऐसे भी हैं, ऐसी माताएँ भी हैं, मम्मियाँ और पापा भी ऐसे हैं जो कि शायद अपने घर में इसको रेस्ट्रिक्ट रेस्ट्रिक्ट रेस्ट्रिक्शन लगाए हुए हैं और उसको रेस्ट्रिक्ट किया हुआ है, तो उनके लिए मैं बात नहीं कर रही, वो एक अपवाद स्वरूप है। तो बच्चों का सेंस ऑफ एप्रिसिएशन जो है वो इसमें समाप्त हो रहा है, वो सिर्फ वर्चुअल दुनिया से ही एप्रिसिएशन लिए जा रहे हैं। और सेंस ऑफ अचीवमेंट, जो भी अचीवमेंट जो उसे माता पिता से चाहिए था, वो सारा का सारा अचीवमेंट आपके मोबाइल से बच्चों को मिल रहा है। तो बच्चों को आपकी ज़रूरत क्या है? आपने तो उसको छोटी सी डिब्बी थमा के सारा संसार लेकर के रख दिया, सारा ब्रह्मांड ही लेकर के आपने उसके सामने रख दिया है, तो वो आपके पास क्यों आएगा, क्यों करेगा? इसलिए पर फिर भी मैं आपसे एक निवेदन चाहूँगी, एक रिक्वेस्ट चाहूँगी ये कि वर्चुअल से रियल दुनिया में रहना आपसी बॉन्डिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। आज हमने इसके कारण के बारे में जाना, कल हम निवारण के बारे में जानेंगे। तो इसलिए आप हमसे कनेक्ट होना मत भूलिएगा, जुड़ना जुड़ आप जुड़िएगा, उसके सुझाव दीजिएगा और शंका समाधान करिएगा। आज भी आप शंका शंका समाधान कर सकते हैं, जुड़ने की इच्छा कर, जुड़ करके आप सुझाव दीजिएगा, जिससे कि वो सुझाव हमें मिलेंगे, हम उस पर भी अमल करेंगे, दूसरों को भी समझाएँगे। आपका दिया हुआ सुझाव न जाने कितने लोगों को फायदा पहुंचाएगा। आप चाहते हैं ना कि किस तरह से मैं लोगों तक अपने विचारों के माध्यम से पहुंचूं, अपने विचारों को दूं, सुझावों से देखिए कितने लोगों का इसमें भला हो सकता है, कितने परिवार आपके इसकी वजह से जुड़ सकते हैं, जो कि जानते हैं कि ये मोबाइल के की रोकथाम किस प्रकार से की जा सकती है, मोबाइल का प्रयोग हम किस प्रकार से करें। क्यों करते हो बाहर बहारों का इंतज़ार, क्यों करते हो बाहर बहारों का इंतज़ार, तुम खुद ही तो हो अपनी खुशियों के शिल्पकार। तो देखिए, आप अपने आप से अपने शिल्पकार बनिए और बताइए। तो परसों हम आपसे फिर मिलते हैं, किसके माध्यम से? इसके निवारण के माध्यम से कि हम इसका निवारण कि मोबाइल की लत से हटने का निवारण करने के लिए हाँ फिर आपसे मिलते हैं। फिर इसके साथ-साथ ही मैं आपको पुनः धन्यवाद देती हूँ, आपका आभार प्रदर्शन क- प्रदर्शन करती हूँ और आपके सुझावों की कामना करती हूँ। धन्यवाद।